हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है आकाश और स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel computer exam में। तो फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो आप सभी के लिए स्पेशल होने वाला है क्योंकि आज के इस वीडियो में हम 8 जनवरी 2021 को पूछे गए सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को बताने वाले हैं। जो भी स्टूडेंट 8 जनवरी को एग्जाम दे के आए हैं, इस पूरे वीडियो को देख के अच्छे से अपने क्वेश्चंस को मिला सकते हैं। तो अच्छे से इस वीडियो को देख के जाइए ताकि आपको समझ में आएगा कि कैसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा रहे हैं, जो कि आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट होता है। सबसे ज्यादा तो इसी में समझ में आ जाता है कि कैसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए स्टूडेंट हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे आने वाली सभी वीडियोज की नोटिफिकेशन आप तक टाइम पे पहुंचती रहे। और फ्रेंड्स, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने दो ई बुक का लिंक भी दे दिया है, जिसमें कि फर्स्ट वाले ई बुक में है 2000 मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, सेकेंड वाले पीडीएफ में है 1000 मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन। तो उन दोनों पीडीएफ में से आप एक जरूर ले सकते हैं ताकि आप ट्रिपल सी में अच्छे से टॉप कर पाए। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का आज का 8 जनवरी का एग्जाम का जो पेपर है उसका पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। आज का हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है हमारा फ्रेंड्स, भारत के कितने बैंक स्विफ्ट के अंतरराष्ट्रीय दूरसंचार नेटवर्क में शामिल हुए हैं? भारत के कितने बैंक स्विफ्ट के अंतरराष्ट्रीय दूरसंचार नेटवर्क में शामिल हुए हैं? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू 46। इस पे आपको क्लिक करना है एग्जाम में अगर आपके क्वेश्चन आएगा तो। इसको अच्छे से समझते रहना है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आज के एग्जाम में सारे के सारे काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आए हैं, तो अच्छे से देखिए, वीडियो को लास्ट तक देखिए, थोड़ा भी स्किप मत कीजिएगा, नहीं तो आपका क्वेश्चन आपको समझ में नहीं आएगा। टू देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर टू है हमारा फ्रेंड्स, निम्न में नेट बैंकिंग से संबंधित नहीं है, यानी कि इन चारों में से, इन तीनों ऑप्शन में से कौन सा नेट बैंकिंग से संबंधित नहीं है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? इसका राइट आंसर होगा डिमांड ड्राफ्ट। डिमांड ड्राफ्ट ये नेट बैंकिंग से संबंधित नहीं है, ऑनलाइन पेमेंट के लिए ये इससे रिलेटेड नहीं है। क्वेश्चन नंबर थर्ड देख लीजिए फ्रेंड्स, इस वीडियो को लास्ट तक देखिए, अच्छे से आपको सारे क्वेश्चन समझ में आएंगे जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है हमारा फ्रेंड्स, लास्ट एडिटेड स्लाइड पर जंप करने के लिए शॉर्टकट की है, यानी कि जो लास्ट में आपने एडिट किया है जो स्लाइड, उस पर अगर आपको जंप करना है तो उसके लिए क्या शॉर्टकट की दबाएंगे आप? तो alt plus shift plus F five, option number one यहाँ पे इसका राइट आंसर होगा alt plus shift plus F five, इस पे आपको क्लिक कर देना है। क्वेश्चन नंबर फोर देख लीजिए फ्रेंड्स, उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए स्टूडेंट हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे आने वाली सभी वीडियोज की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। और फ्रेंड्स, अगर आप पिछले एग्जाम्स की भी वीडियोज देखना चाहते हैं कि 6 तारीख को, 7 तारीख को, 5 तारीख को जो भी एग्जाम हुए हैं उन सारे एग्जाम्स के क्वेश्चंस को देखना चाहते हैं तो उसका हम लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, उस पर आप जाके देख सकते हैं। और दोनों ई बुक का लिंक, दोनों पीडीएफ का लिंक भी हम डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, तो उनमें से आप जरूर एक ले सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स फोर देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर फोर है हमारा फ्रेंड्स, एक समय में एक कथन को कन्वर्ट और एग्जीक्यूट करता है, तो इसका राइट आंसर होगा कंपाइलर, यानी कि कंपाइलर जो एक समय में एक कथन को कन्वर्ट करता है और एग्जीक्यूट करता है। तो कंपाइलर का ये वर्क होता है। क्वेश्चन नंबर फाइव देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर फाइव है हमारा फ्रेंड्स, डॉट नेट डोमेन किसके लिए उपयोग किया जाता है? डॉट नेट जो डोमेन होता है फ्रेंड्स वो नेटवर्क से संबंधित कंपनी एवं सर्विसेज प्रोवाइड करता है, यानी कि नेटवर्क से संबंधित कंपनी एवं सर्विस प्रोवाइडर के लिए है ये, तो उसी तरह का इस पे सर्विस आपको मिलता है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर सिक्स है हमारा फ्रेंड्स, नई वर्कशीट बनाने की शॉर्टकट कुंजी क्या होती है? तो इसका राइट आंसर है shift plus alt plus F one. तो फ्रेंड्स ये सारे क्वेश्चन जो भी आप इसमें देख रहे हैं, ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन और सारे शॉर्टकट कीज के क्वेश्चंस हमने अपने पीडीएफ में बना के रखा हुआ है। आप उस पीडीएफ को ले सकते हैं, उसको अगर आप ले लेते हैं तो ट्रिपल सी का आपका कभी भी एग्जाम है तो केवल चार पांच दिन दस दिन पढ़ के भी या फिर चार पांच दिन में ही अच्छे से अगर पढ़ लेते हैं तो आसानी से टॉप कर सकते हैं, क्योंकि उसमें इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो जल्दी से जाइए डिस्क्रिप्शन में जाके उस ई बुक को ले लीजिए, आपके लिए काफी यूजफुल साबित होगा। सेवन देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर सेवन है हमारा फ्रेंड्स, एमएपीआई का फुल फॉर्म है। तो एमएपीआई का फुल फॉर्म होता है messaging application program interface. Messaging application program interface MAPI का फुल फॉर्म होता है। एट देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर एट है हमारा फ्रेंड्स, इंस्टेंट मैसेजिंग के लिए किस सर्वर का प्रयोग होता है? इंस्टेंट मैसेजिंग के लिए चैट सर्वर का यूज होता है, ये आपको याद रखना है। सारे के सारे काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनको अच्छे से समझते रहिए ताकि आपके एग्जाम में अच्छे से हेल्पफुल होगा। ये सारा क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन नंबर नाइन देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर नाइन हमारा फ्रेंड्स, साटा का पूरा नाम है, यानी कि एस ए टी ए दे दिया है, यहाँ पे इसका फुल फॉर्म पूछ रहा है। तो यहाँ पे आपको तीनों ऑप्शन में से, चारों ऑप्शन में से आपको चूज करना है कि इनमें से है या फिर नहीं है। तो इसका राइट आंसर क्या होता है? Serial serial advance technology attachment, serial advance technology attachment. तो ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर टेन देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर टेन हमारा फ्रेंड्स, यूपीआई का विस्तारित रूप है, यानी कि विस्तृत रूप है, यानी कि यूपीआई का फुल फॉर्म क्या होता है फ्रेंड्स? तो यहाँ पे ये काफी कमाल का क्वेश्चन है, काफी आसान भी है। यूपीआई का फुल फॉर्म होता है unified payments interface, unified payments interface. यहाँ पे दो दो क्वेश्चन दिए हैं, यहाँ पे पेमेंट में है, यहाँ पे पेमेंट कर दिया है, यहाँ पे पेमेंट्स कर दिया है, तो आपको पेमेंट्स पे करना है, यहाँ पे क्लिक करना है, पेमेंट पे नहीं करना है। ये ना कि आप देख के क्वेश्चन को कंफ्यूज हो जाए। तो फ्रेंड्स अगर आप हमारे चैनल पर नए स्टूडेंट हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। याद रखिए इस चैनल पे आप ट्रिपल सी की पूरी पूरी तैयारी कर सकते हैं, बिल्कुल जीरो लेवल से टॉप लेवल तक की तैयारी कर सकते हैं, आसानी से आप ए ग्रेड ला सकते हैं। इस पे ऐसे वीडियोज हमने बना के रखे हुए हैं, तो उन सारे प्लेलिस्ट को भी आप देख लीजिएगा। हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका प्लेलिस्ट का सारा ऑप्शन दे दिया है, आपको सारा लिंक दे दिया है, प्लेलिस्ट पे आप क्लिक करके सारे वीडियोज को देख सकते हैं, जिनमें से कि ये पहला वाला है ट्रिपल सी ऑनलाइन टेस्ट, तो उसको आप जरूर देख लीजिएगा। और triple C most important question है एक, उस पूरे प्लेलिस्ट को भी आप एक बार देख लीजिएगा, जो कि आपके लिए काफी यूजफुल साबित होंगे। इलेवन देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर इलेवन हमारा फ्रेंड्स, रुपे डेबिट कार्ड क्या है? रुपे का जो डेबिट कार्ड है वो क्या है? डोमेस्टिक डेबिट कार्ड, भारत के एनपीसी द्वारा जारी। ऑप्शन नंबर थ्री है सभी एटीएम और पीओएस मशीनों द्वारा स्वीकृत, तो इसका राइट आंसर होगा उपरोक्त सभी, ये तीनों इसका राइट आंसर होगा। ट्वेल्व देख लीजिए।
क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है हमारा फ्रेंड्स, पहली एआई प्रोग्रामिंग भाषा है, तो कौन सी है इन चारों में से आपको ये फोर्थ नंबर पे टिक कर देना है, एल I P S यानी कि लिस्ट प्रोसेसिंग। थर्टीन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर थर्टीन हमारा फ्रेंड्स, निम्न उपकरणों में से कौन कृत्रिम बुद्धिमत्ता में प्रयोग यहाँ पे किया रहना चाहिए फ्रेंड्स, यहाँ पे क्या गलती से हो गया हमसे जाता है, तो इसका राइट आंसर है neural network. Option number D इस पे आपको क्लिक करना है, न्यूरल नेटवर्क, ये आपको याद रखना है। फोर्टीन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन हमारा फ्रेंड्स, प्रेजेंटेशन में नई स्लाइड इंसर्ट कराने के लिए शॉर्टकट की है, यानी कि करने के लिए कौन सी शॉर्टकट की दबाएंगे आप, कंट्रोल प्लस एम। ये क्वेश्चन हमने बहुत बार बताया है आपको। अगर आपको ठीक से पढ़ना है, अच्छे से पास करना है, ट्रिपल सी टॉप करना है, बहुत ही कम समय है आपके पास, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने दो पीडीएफ दिया हुआ है। फर्स्ट वाले पीडीएफ में है 2000 मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन और सेकेंड वाले में है 1000 मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन। वो सारे के सारे काफी इंपॉर्टेंट है, उसको आप अच्छे से ले लीजिएगा, पढ़ सकते हैं आप। फिफ्टीन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन हमारा फ्रेंड्स, क्लाउड कंप्यूटिंग के लाभ कौन कौन से हैं। क्लाउड कंप्यूटिंग में क्या करना पड़ता है फ्रेंड्स, कम लागत, अधिक सुरक्षा और तीव्र गति मिलती है, तो इस पे आपको ये सभी पे क्लिक कर देना है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन हमारा फ्रेंड्स, स्टार्ट आइकन डेस्कटॉप पर रखा गया है। स्टार्ट आइकन जो है वो डेस्कटॉप पे रखा गया है, तो कहां पे रखा गया है, टास्क बार में स्टार्ट आइकन आपको दिख जाएगा, ये आप ध्यान रखिएगा। सेवनटीन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है हमारा फ्रेंड्स, एक समय पर हम ईमेल की अधिकतम संख्या को मिटा सकते हैं। एक समय पर हम ईमेल की अधिकतम संख्या को मिटा सकते हैं, बहुत सारे ईमेल्स के संख्या को हम मिटा सकते हैं एक ही बार में। एटीन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर एटीन है हमारा फ्रेंड्स, किसी स्लाइड को कैसे स्टॉप किया जा सकता है। किसी स्लाइड को स्टॉप करने के लिए आप स्केप की को दबा सकते हैं। स्केप की दबाने से आपका जो स्लाइड होगा वो स्टॉप हो जाएगा। आपके कीबोर्ड का सबसे पहला की होता है स्केप की, तो ये आप ध्यान रखिएगा, ई एस सी उस पर लिखा रहता है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन हमारा फ्रेंड्स, भीम ऐप का फुल फॉर्म क्या है। तो भीम का फुल फॉर्म होता है Bharat interface for money, Bharat interface for money, ये आपको याद रखना है। यहाँ पे मोबाइल दिया है, यहाँ पे मैन दिया है, लेकिन आपको मनी वाले पे क्लिक करना है अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो। ट्वेंटी देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी हमारा फ्रेंड्स, वाईफाई में जो आप वाईफाई यूज करते हैं अपने फोन्स में या फिर टीवीज में, तो वाईफाई में फाई का फुल फॉर्म क्या होता है, तो फाई का फुल फॉर्म होता है फ्रेंड्स फिडेलिटी। यहाँ पे फाई का फुल फॉर्म होता है फिडिलिटी, और यहाँ पे पूरा पूछ दिया वाईफाई का फुल फॉर्म क्या होता है, तो वाई वाई मतलब होता है डब्ल्यू आई मतलब वायरलेस और एफ आई मतलब होता है फिडिलिटी, वायरलेस फिडिलिटी, ये आपको याद रखना है। ट्वेंटी वन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है हमारा फ्रेंड्स, टेलीग्राम की स्थापना यहाँ पे डैश दे दिया है हुई थी, कहां पे टेलीग्राम का स्थापना हुआ था, तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है, ऑप्शन नंबर वन रसिया में इसकी स्थापना हुई थी। ट्वेंटी टू देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है हमारा फ्रेंड्स, ओ आर एस का पूरा नाम क्या है। ओ आर एस का पूरा नाम होता है online registration system, online registration system. ये फुल फॉर्म काफी इंपॉर्टेंट है, इनको आप अच्छे से समझ के ट्रिपल सी का एग्जाम देने जाइएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री हमारा फ्रेंड्स, ई पाठशाला निम्न में से किसका एक पहल है, तो ये एनसीईआरटी का पहल है, ये आपको ध्यान रखना है। एनसीईआरटी के द्वारा ये डेवलप किया गया है। क्वेश्चन नंबर 24 देख लीजिए फ्रेंड्स। अब देख लीजिए फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 24, अमेजॉन क्या है? अमेजॉन के तो बारे में आप सभी जानते होंगे फ्रेंड्स। आपको कोई भी प्रोडक्ट ऑनलाइन चाहिए होता है तो आप अमेजॉन पे जाके बुक कर सकते हैं या फिर फ्लिपकार्ट पे जाके बुक कर सकते हैं। ऐसे बहुत सारे साइट्स होते हैं जिन पे आप ऑनलाइन कोई भी सामान परचेज कर सकते हैं। तो यहाँ पे अमेजोन क्या है पूछा है, अगर यहाँ पे पूछेगा फ्लिपकार्ट क्या है या फिर ऐसे कोई भी वेबसाइट जो आपको सामान पहुंचाते हैं तो उन सबका एक ही आंसर होगा, तो उसको आप देख लीजिए अमेजोन क्या है। ऑप्शन नंबर 1 है इसका सोशल साइट, 2 है कमर्शियल साइट और 3 है मैसेंजर और डी है नन ऑफ these. तो इसका राइट आंसर होगा friends commercial site. Commercial site पे आपको क्लिक कर देना है अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो। अगर फ्लिपकार्ट भी पूछता है तो भी इसको तो भी आपको इसी पे क्लिक करना है। और फ्रेंड्स इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने दो ई बुक का लिंक दे दिया है, दोनों पीडीएफ में से आपको कोई एक जरूर ले लेना है। अगर आपका भी ट्रिपल सी का एग्जाम है तो उन दोनों पीडीएफ में काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उनको अगर आप एक बार समझ के जाएंगे ट्रिपल सी का एग्जाम देने तो अच्छे से आपको सारे क्वेश्चन क्लियर हो जाएंगे। 25 देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर 25 है हमारा फ्रेंड्स, हमारे पीसी से इंटरनेट पर फाइल भेजना क्या कहलाता है? हमारा जब पीसी होता है, जो हमारा कंप्यूटर होता है, पर्सनल कंप्यूटर, पीसी का भी फुल फॉर्म पूछ देता है कभी-कभी, हालांकि ये सबको पता होना चाहिए, लेकिन पीसी का फुल फॉर्म होता है पर्सनल कंप्यूटर। हमारे कंप्यूटर से इंटरनेट पर फाइल भेजना क्या कहलाता है? ऑप्शन नंबर 1 है अपलोडिंग, और 2 है डाउनलोडिंग, और 3 है सफरिंग, और 4 है नन। तो इसका राइट आंसर होगा अपलोडिंग। अपलोडिंग कहा जाएगा फ्रेंड्स इसको। इंटरनेट पे जब हम कोई फाइल भेजेंगे तो उसको अपलोडिंग कहा जाएगा। अगर इंटरनेट से कोई फाइल डाउनलोड कर सकते हैं, अगर डाउनलोड करते हैं हम अपने फोन में या फिर लैपटॉप में, तो उसे डाउनलोडिंग कहते हैं, जो हम इंटरनेट से डाउनलोड करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 26 देख लीजिए फ्रेंड्स। उससे पहले एक काम आपको कर लेना है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। आप वीडियो तो पूरा देख लेते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो आपको कैसे पता चलेगा कि हम कैसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए बना के भेजे हुए हैं। तो आपको चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल नहीं भूलना है। 26 देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर 26 है हमारा फ्रेंड्स, किन कुंजियों का प्रयोग शॉर्टकट या विशेष उद्देश्य से अन्य कीज के साथ किया जाता है? तो friends control alt plus shift, control alt या फिर शिफ्ट, इन सारे का यूज हम कोई शॉर्टकट की यूज करने के लिए ज्यादातर करते हैं। किसी इनके साथ कोई भी की दबा देते हैं तो कुछ ना कुछ वर्क हो जाता है हमारे कंप्यूटर में। क्वेश्चन नंबर 27 देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर 27 है हमारा फ्रेंड्स, मिनिमाइज से इंप्रेस से बाहर आ सकते हैं, तो ये होगा ट्रू, एकदम आ सकते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। 28 देख लीजिए, उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करिए।
क्वेश्चन नंबर 28 हमारा फ्रेंड्स, ईमेल में यूजर नेम और डोमेन नेम को कौन अलग करता है? ईमेल जो होता है फ्रेंड्स उसमें यूजर नेम और डोमेन नेम को कौन अलग करता है? तो एट the rate जो होता है फ्रेंड्स उसको आप लगा के दोनों को अलग कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये थे आज के हमारे 28 टॉप क्वेश्चंस जो कि 8 जनवरी के एग्जाम से हमने लिए हुए हैं। इतने ही क्वेश्चन हमने कलेक्ट कर पाए थे। तो फ्रेंड्स अगर आपको आगे वाले पार्ट्स को भी देखना है, रोज के अगर एग्जाम्स के क्वेश्चन को देखना है, तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक टाइम पे पहुंचती रहे। और फ्रेंड्स हम बता दें कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने दो पीडीएफ का लिंक दिया हुआ है, जिसमें कि फर्स्ट वाले पीडीएफ में है 2000 मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन और सेकेंड वाले पीडीएफ में है 1000 मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन। तो उन दोनों में से भी आपको एक जरूर ले लेना है ताकि आप ट्रिपल सी में अच्छे से टॉप कर पाए। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।